अरविंद केजरीवाल अच्छा। अच्छे, जब वो वो दिल्ली में एक अच्छे मुख्यमंत्री के रूप में उन्होंने काम करके दिखाया है, वो पीएम के रूप में भी अच्छा काम दिखाएंगे।
साथ में एक सीट नहीं है अरविंद केजरीवाल के पास दिल्ली में LokSabha में, और अरविंद केजरीवाल पीएम बनेंगे। साथ में सातों भी ले आए तो क्या पीएम बन सकते हैं? कहाँ से और समर्थन मिलेगा? अरविंद केजरीवाल पूरा देश घूम आए अध्यादेश पर समर्थन मांगने के लिए, पटना से मुंह छुपा के भाग के आना पड़ा। जनता के द्वारा चुनी हुई केंद्र सरकार के खिलाफ जहर उगलते हुए अरविंद केजरीवाल देश भर में घूम रहे हैं। उनको देश से कोई लेना देना नहीं है, उनको दिल्ली की जनता से भी कोई लेना देना नहीं है, उनको केवल अपनी सुटेबिलिटी से लेना देना है। भारत में मार्बल इतने प्रकार के पाए जाते हैं, लेकिन अरविंद केजरीवाल को अपनी कोठी में लगाने के लिए राजस्थान में मार्बल नहीं मिल रहा, वो विदेशों से मार्बल बनाकर शीश महल बनाते हैं। भारत तेरे टुकड़े होंगे का नारा लगाने वालों का समर्थन करने के लिए अरविंद केजरीवाल जेएनयू भी गए थे।
क्या लग रहा है जिस तरह से विपक्ष 2024 को लेके तैयारी कर रहा है, क्या कामयाबी विपक्ष को मिलने वाली है?
नहीं, विपक्ष को कामयाबी मिलती हुई मुझे नहीं दिखती है, क्योंकि विपक्ष में जितनी भी पार्टियां हैं सबके अपने अपने राग हैं और अपने अपने तरीके से आलाप ले रहे हैं, और ये कहीं ना कहीं तालमेल बनता हुआ नहीं दिख रहा है, कहीं ना कहीं इनकी युति बनती हुई नहीं नज़र आ रही है। अपने अपने रिजर्वेशंस हैं, अपने अपने विरोध भी हैं सबके। आ, अब मैं आपको बताना चाहता हूँ, पटना में बैठक हुई, लालू जी नीतीश बाबू साथ बैठे थे, और लालू प्रसाद यादव ने कितनी गजब की राजनीति खेली। उन्होंने पहले तो कहा कि नीतीश जी आप पीएम बन जाओ, हमारे बेटे को सीएम बना दो, समझौता तो यही हुआ। इसके तहत दोनों साथ साथ चले और लालू जी के बेटे और नीतीश कुमार साथ साथ पूरे देश के सब नेताओं से मिलते समय घूमे। किंतु हुआ क्या बैठक में, लालू जी की राजनीति को समझो। लालू जी ने कहा राहुल जी आप तो हमारी बात सुनते नहीं हो, आपने शादी नहीं की, अब शादी कर लो, हम सब बाराती होंगे, मतलब आप हमारे पीएम कैंडिडेट हो, हम आपके साथ हैं। लालू जी की राजनीति ने नीतीश कुमार को वहीं उनके सामने ही बगल में ही बैठकर उनको चारों खाने चित कर दिया। तो ऐसे में गठबंधन टिकेगा, बनेगा, आगे कुछ रिजल्ट आएगा, इसकी संभावना नहीं है। जी
जी, क्या कहना है?
देखिए, जो ये कह रहे हैं ना लालू जी ने, वो सिर्फ एक मजाक के रूप में बात कही थी, उसको बीजेपी वाले बहुत ही अलग तरीके से पेश कर रहे हैं।
बढ़ा चढ़ा के
सुन लीजिए ना, मैं बता रहा हूँ, वो उन्होंने मजाक के रूप में एक बात कही थी। देखिए, नीतीश कुमार जी तो पहले खुद ही कह रहे हैं, उनकी पार्टी पूरी कह रही है कि नीतीश कुमार जी तो पीएम के कैंडिडेट है ही नहीं। जो सर्वसम्मति से पीएम कैंडिडेट के रूप में उभर कर आएगा, जो व्यक्ति जिस जिसके पक्ष में सहमति बनेगी उसको पीएम बना दिया जाएगा।
पीएम देखा जाए तो पीएम बनने के लिए तो ममता बनर्जी भी तैयार हैं, पीएम बनने के लिए ममता बनर्जी भी तैयार हैं, Rahul Gandhi भी तैयार हैं।
और और जहां तक Rahul Gandhi की बात है ना, देखिए देखिए
ओम प्रकाश राजभर आज ट्वीट करके जानकारी दे रहे हैं कि मायावती को अगर विपक्ष चेहरा बनाता है तो ज़्यादा कामयाबी मिलेगी।
देखो, मैं बता रहा हूँ, जहां तक Rahul Gandhi की बात है, Rahul Gandhi पर तो जो केस चल रहा है उनकी सदस्यता खत्म होगी, अगले सात साल तक चुनाव लगने पर लड़ने पर भी बैन लग गया, तो वो तो वैसे भी पीएम नहीं बन सकते, क्योंकि ये मामला जो कोर्ट में चल रहा है ये अभी दो चार छः महीने में तो खत्म होने वाला है नहीं, ये लंबा चलेगा, तो वो तो वैसे भी पीएम बन ही नहीं सकते, तो पीएम के कैंडिडेट कहाँ से बनेंगे? तो पीएम पीएम के कैंडिडेट की जहाँ तक बात
लालू जैसे लालू जी कह रहे हैं, जैसे लालू जी कह रहे हैं राहुल जी से शादी कर लीजिए, हम सब बराती होंगे, तो क्या लगता है विपक्ष का चेहरा कौन होगा?
देखिए, विपक्ष में बहुत अच्छे नेता हैं जो पीएम के रूप में अच्छा काम कर सकते हैं, जैसे अरविंद केजरीवाल। अच्छे, जब वो वो दिल्ली में एक अच्छे मुख्यमंत्री के रूप में उन्होंने काम करके दिखाया है, वो पीएम के रूप में भी अच्छा काम दिखाएंगे। ऐसी ममता बनर्जी वो भी।
भाई साहब का कहना है विपक्ष के चेहरे अरविंद केजरीवाल हो सकते हैं।
साथ में एक सीट नहीं है अरविंद केजरीवाल के पास दिल्ली में LokSabha में, और अरविंद केजरीवाल पीएम बनेंगे। साथ में सातों भी ले आए तो क्या पीएम बन सकते हैं? कहाँ से और समर्थन मिलेगा? अरविंद केजरीवाल पूरा देश घूम आए अध्यादेश पर समर्थन मांगने के लिए, पटना से मुंह छुपा के भाग के आना पड़ा। वहां आरजेडी ने भी कहा, कांग्रेस ने भी कहा, दूसरे दलों के लोग ने भी कहा, उमर अब्दुल्ला ने भी कहा, महबूबा मुफ्ती ने कहा कि जब धारा 370 पर बात आ रही थी तो आप धारा 370 के खिलाफ थे। अरविंद केजरीवाल को वहां किसी भी दल का समर्थन नहीं मिला, वो वहां से बीच बैठक से भाग कराए। तो अरविंद केजरीवाल का समर्थन कौन करेगा? किसके समर्थन से सरकार बनाएंगे? क्या 273 सीटें आएंगी? क्या 273 सीटें अरविंद केजरीवाल लेकर आएंगे? जब तक पूर्ण बहुमत आधे से अधिक सीटें लेकर नहीं आते हैं, आप पीएम कैसे बन जाएंगे? अगर अगर आप छह सीट लाने के लायक भी नहीं है, अरविंद केजरीवाल के पंजाब और बाकी राज्यों को मिलाकर कितनी LokSabha की सीटें हैं? आज का स्ट्रेंथ आप देखिए, फिर कल के स्ट्रेंथ की कल्पना करिए। अरविंद केजरीवाल किस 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 तरीके से बनेंगे पीएम, ये सोचने वाला विषय है। लोकतंत्र, democracy is the game of numbers. Where is the number? आपके पास LokSabha सांसदों का नंबर कहाँ है?
नंबर ही नहीं अरविंद केजरीवाल के पास में, तो कैसे प्रधानमंत्री का चुनाव लड़ सकते हैं?
ये क्या है, हर बात को थोड़ा तोड़ मरोड़ के पेश करते हैं। वहां से पटना से अरविंद केजरीवाल जी इसलिए नहीं आए वापस लौट के कि अध्यादेश के मुद्दे पर कांग्रेस की सहमति, कांग्रेस ने कोई बात नहीं कही थी, इसलिए वो वापस आए। बाकी सब पार्टियों ने, चाहे आरजेडी है, चाहे जेडीयू है, चाहे और दूसरी पार्टियां हैं, सबने कहा, सबने कहा, सुन लीजिए, सुन लीजिए ना, और पार्टियों ने कहा कि अध्यादेश के मुद्दे पे हम आपके साथ हैं, सुन लीजिए ना, हम साथ हैं। दूसरी एक बात ये कह रहे हैं ना, पीडीपी ने ये कहा कि भाई आपने धारा 370 पर सपोर्ट क्यों किया? भाई धारा 370 मर, पर हम सैद्धांतिक रूप से अरविंद केजरीवाल जी और हमारी पार्टी सैद्धांतिक रूप से सहमत है कि धारा 370 हटाना कोई गलत नहीं था, वो एक अच्छा कदम था। वो किसके लिए अच्छा कदम था? जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए, क्योंकि जम्मू कश्मीर में धारा 370 के कारण से ना तो इंडस्ट्रियलिस्ट वहाँ गए, वहाँ इंडस्ट्री नहीं है, इंडस्ट्री नहीं है तो रोजगार कहाँ से मिलेगा, और युवाओं को रोजगार नहीं मिला। तो धारा 370 हटाने के पक्ष में हम आज भी हैं, वो अच्छा कदम था।
कदम था।
वो वो सेंट्रल गवर्नमेंट ने, Modi जी की सरकार ने, अरे वो एक अलग चीज है यार, ठीक है। तो उस मुद्दे पर हम अब आज भी हैं।
उस पर अरविंद केजरीवाल कहाँ थे? नागरिकता संरक्षण संशोधन विधेयक भी जनता के पक्ष में था। भारत के बाहर जिन राज्यों में जनता पीड़ित थी, भारत के प्रति आशा रखने वाली जनता पीड़ित थी, उनको भारत में नागरिकता देने की बात हुई थी। अरविंद केजरीवाल और उनके संगठन के सारे लोगों ने भारत के मुसलमानों को भड़काने की कोशिश की कि ये विधेयक तुम्हारे खिलाफ है, जबकि उस विधेयक का भारत के मुसलमानों से कोई लेना देना नहीं था। और वहां से अरविंद केजरीवाल दिल्ली में कराने तक पहुंचे। ताहिर हुसैन केजरीवाल का था, अमानतुल्लाह खान केजरीवाल का नेता था, इन सब संलिप्तता इनकी पाई गई है और अभी भी दिल्ली में इन पर केस चल रहा है, मुकदमे चल रहे हैं। तो कुल मिलाकर अरविंद केजरीवाल देश के हित में सारे काम के पीछे अगर खड़े दिखाई दे, खड़े दिखाई दे तो मैं मानूंगा कि उन्होंने 370 का समर के, के पक्ष में भाजपा का समर्थन करके अच्छा काम किया था।
ये जो बात कह रहे हैं ना सीए का मुद्दा,
किंतु जब जब दिल्ली सर्विसेज एक्ट पर केंद्र सरकार अध्यादेश लाती है तो उनको तो बड़ी चिढ़ होती है, जलन होती है। देश भर में, देश भर में भारत की चयनित जनता के द्वारा चुनी हुई केंद्र सरकार के खिलाफ जहर उगलते हुए अरविंद केजरीवाल देश भर में घूम रहे हैं। उनको देश से कोई लेना देना नहीं है, उनको दिल्ली की जनता से भी कोई लेना देना नहीं है, उनको केवल अपनी सूटेबिलिटी से लेना देना है कि कौन सा चीज मुझे सूट करता है और कौन सा नहीं करता है। भारत में मार्बल इतने प्रकार के पाए जाते हैं, लेकिन अरविंद केजरीवाल को अपनी कोठी में लगाने के लिए राजस्थान में मार्बल नहीं मिल रहा, और विदेशों से मार्बल बनाकर शीश महल बनाते हैं, सौ करोड़ लगाकर।
सीए के मुद्दे पर
ये देश
हाँ, क्या
जहां तक ये बात करें ना सीए की, सीए के मुद्दे पर ना तो अरविंद केजरीवाल उनके आंदोलन में कभी गए, ना आम आदमी पार्टी का कोई नेता उनके आंदोलन में कभी गया, और ना ही सीए सीएए का विरोध किया। सीएए का कोई विरोध नहीं किया, ना अरविंद केजरीवाल ने, ना आम आदमी पार्टी के किसी नेता ने।
एक तरफ विपक्षी एकता में शामिल, एक तरफ विपक्षी एकता में अरविंद केजरीवाल शामिल होते हैं, वहीं पीछे से UCC पे केंद्र सरकार की सराहना कर रहे हैं, वो साथ में खड़े हैं।
ये सिर्फ ये सिर्फ UCC एक अच्छा कदम है। UCC देखिए सैद्धांतिक रूप से,
अरविंद केजरीवाल जेएनयू भी गए थे टुकड़े टुकड़े गैंग का समर्थन करने के लिए, टुकड़े टुकड़े गैंग का समर्थन करने के लिए, भारत तेरे टुकड़े होंगे का नारा लगाने वालों का समर्थन करने के लिए अरविंद केजरीवाल जेएनयू भी गए थे।
आप मुझे मौका नहीं दे रहे, बस ये बोलते रहे।
जेएनयू हर उस हर व्यक्ति के साथ अरविंद केजरीवाल खड़े रहे हैं जो इस देश के विरुद्ध है, जो इस देश को शर्मसार करने की कोशिश करता है, जो देश की अखंडता, एकता और संप्रभुता को चुनौती देता है। ऐसे हर एक व्यक्ति, हर एक पक्ष के साथ अरविंद केजरीवाल आज भी खड़े रहे हैं। अरविंद केजरीवाल अकेला नेता है पूरी दुनिया में जिसका मंत्री जेल चला गया, डेढ़ साल से जेल में था, उसको मंत्री पद से नहीं हटाया। कांग्रेस ने भी अपने कार्य पद्धति में पारदर्शिता रखी, जैसे ही कोई नेता केस में फंसता था, जेल जाता था, कांग्रेस भी उसको पद मुक्त करती थी। मनमोहन सिंह ने भी ऐसा किया।
क्या नाम हुआ भाई साहब?
मेरा आदित्य कुमार, मैं दिल्ली से हूँ।
कहाँ से आप? क्या लगता है 2024 के लिए जिस तरह से महागठबंधन तैयारी कर रहा है, क्या कामयाब होगा?
नहीं किसी बंद नहीं नहीं बिल्कुल नहीं कामयाब होकर के कामयाब हो सकता है। अगर कोई एक पार्टी अगर स्टैंड लेती ना तो सारे हर जगह के सारे जो एक साथ इकट्ठा हो गए हैं, चाहे अगर यू मैं पर्सनली जो भी मेरे दोस्त बिहार से बिलोंग करते हैं तो सबको पता लालू यादव ने वहाँ क्या किया है। हर चीज़ में चारा घोटाला, ये घोटाला, पचास चीज़ें उन्होंने की है। वो सब जितने भी जो जिन्होंने घोटाला जिन पार्टियों ने किया, सब एक पर्सन क्या, मैं नहीं कह रहा पूरा मतलब बीजेपी पूरी सही है, ये नहीं कह रहा हूँ मैं पूरा सही है, लेकिन उन सबसे तो सबसे ज़्यादा सही है, उन सबसे ज़्यादा सही है। एज ए मैं डिफेंस किड, मतलब मेरे फादर डिफेंस में है, तो डिफेंस को तो बहुत स्ट्रॉन्ग किया है, इसमें तो कोई ये नहीं कह सकता, कोई भी यहाँ पे कोई नहीं कह सकता डिफेंस को स्ट्रॉन्ग नहीं किया है, को, कोई भी नहीं। नहीं अरे नहीं, एक एक मिनट, मतलब ये कोई नहीं कह सकता यहाँ पे कोई भी बंदा कि डिफेंस को Modi ने स्ट्रॉन्ग नहीं किया है। बाकी Modi कुछ भी, मुझे नहीं पता Modi ने क्या किया है। मैं जब डिफेंस किड हूँ, मतलब कि आर्मी ब्रैट हूँ, तो मुझे ये पता है कि Modi ने डिफेंस स्ट्रॉन्ग किया है, ये कोई भी नहीं कह सकता। पहले के टाइम में हमारे जवानों के सर के फुटबॉल खेले जाते थे और आज के टाइम में क्या है, डिफेंस स्ट्रॉन्ग किया है, बस ये पॉइंट कहूँगा। उसके अलावा और कुछ नहीं चाहिए, देश सुरक्षित, सब सुरक्षित है, उसके अलावा कुछ नहीं चाहिए। अब बाकी बाकी और तुम आप जो कह रहे हो ना कि Modi के विपक्ष में, अगर सुनो भाई, तुम खड़े हो जाओ, गूदा है, खड़े हो जाओ, नहीं मैं एक एक, एक कह रहा हूँ, सुनो, नहीं Modi अगर Modi के विपक्ष है, मैं कह रहा हूँ Modi चोर है, ठीक है, लेकिन तुम्हारे अंदर चेहरा है कोई नहीं। यहाँ के लोग जो अक्सर कर रहे हैं फ्री के बैठो तो जाओ तुम साले, जाओ बैठ जाओ साले, खच्चा बनियान मैं दे रहा हूँ फ्री में, जब वोट दो मुझे। ये कोई फ्री की चीज़ वो नहीं सोल्यूशन है। हर चीज़ देखो, हर हर कोई इंसान पूरा सौ प्रतिशत बढ़िया नहीं होता है, किसी में खराबी है, लाखों खराबी होगी Modi में। सिर्फ Modi आज पर्सनल बढ़िया होगा, बाकी लीडर तो खराब है। अभी रिसेंटली अभी पता लगा आपको जो पहलवान वाला जो है, जो कौन सा लीडर था जो मतलब कि उसका पे, हाँ ब्रजभूषण शर्मा के पे है, तो उसको, हाँ चरण सिंह, उसको सही थोड़ी ना बोल रहा हूँ मैं, वो गलत है, वो तो गलत है ना। सारे पहलवान जब जो, जो देश के ओलंपिक ला रखे हैं, मतलब ओलंपिक मेडल ला रखे हैं, जब वो उनके साथ गलत कर रहा है तो उसको मैं कैसे सही बोल सकता हूँ। लेकिन as a personal, as a प्रधानमंत्री कैंडिडेट मैं उसको इसलिए मानता हूँ, और कोई चेहरा उनके सामने टिक नहीं सकता है, बोलने का ढंग और किसी में है नहीं कि बिना बात के वो चीज़ करके। और एज
कांग्रेस पार्टी कहती है देश को Modi जी से ज़्यादा बेहतर तरीके से चलाना हमको आता है, साठ साल हमने देश को चलाया है।
हाँ नहीं, हाँ तो साठ साल चला है तो ये देश की हालत है ना, देश की हालत अभी भी लोग दिल्ली जैसे महानगर में, दिल्ली कैपिटल है, फ्री पे 200 यूनिट के चक्कर में अपना ईमान बेच रहे हैं। और, और, और क्या करें फ्री और क्या, क्या मिल रहा है? बोल रहा पानी का, मैं मतलब कि हर जगह पानी आपका, मतलब पानी कहीं नहीं, मतलब कि रोड पे पानी जमा नहीं होगा, हर जगह तो पानी दो मिनट दो दिन के बरसात में पानी जमा हो रही है। 200 यूनिट का फ्री बिजली, सारे रोहिंग्याओं को वहाँ से बुला रहे हैं, यहाँ पे वोट बैंक अपना मजबूत कर रहे हैं, हर जगह तो ये हो रहा है। बंगाल में ये हो रहा है, बंगाल में, त्रिपुरा में, अब दिल्ली को ऐसा बना रहे हैं। आजकल दिल्ली में देखो आए दिन कौन सी घटना हो रही है, जितनी भी घटना हो रही है, कौन सी घटना हो रही है, यही सारी घटना हो रही है। तो वोट बैंक उन्होंने अपना एक पकड़ रखा है, तो बस वही करके एज ए आर्मी ब्रैट में हूँ तो मैं दूंगा Modi को वोट, मैं नहीं दे सकता हूँ मैं, नहीं मतलब उन्होंने ऐसा कुछ काम ही नहीं किया, उनका ऐसा कुछ कैरेक्टर ही नहीं है कि जो तक उनको देख के ही कोई ऐसे वीडियो आता हंसी आती है।
Rahul Gandhi को क्यों?
आप ये देखो ना कौन सा ऐसा कोई कोई बोल दे वो उनका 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 आपको नहीं, उनका आपको कोई
मेरा क्या लेना इसको, मैं रोज देखता हूँ।
उनका कोई अब वीडियो देखो, उनका आप कोई वीडियो देखो तो उनका जो ट्रांसलेटर करते कोई साउथ इंडियन में, वो कुछ बोल रहा है, वो साला उधर कुछ ट्रांसलेट कर रहा है। तो एज ए उनका खुद पार्टी यूनाइट नहीं हो रही तो कहाँ से हो पाएगा?